फ्रेंड्स, आपका स्वागत है Apna Study Lecture YouTube channel में। दोस्तों, एक बार फिर हाजिर हम आपके साथ एक मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक को लेकर। यानी आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि यदि खेत की लंबाई जो कि मीटर में हो तो उसे आप हेक्टेयर में कैसे बदल सकते हैं। तो दोस्तों, यदि आपने अपने खेत की या अपने प्लॉट की लंबाई जो कि आपने मीटर में माप रखी है तो उसको हेक्टेयर में बदल सकते हैं। हेक्टेयर एक ऐसा ही मात्रक होता है जो कि पूरे खेत का प्लॉट का एरिया को बताता है। तो दोस्तों, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, इस प्रकार का यानी आयताकार आपका खेत हो तो उसको कैसे निकाल सकते हैं। यहाँ पे फिगर्स जो माने नहीं रखता है यहाँ पे, बट आपका फिगर जो यानी खेत या प्लॉट का जो कि नक्शा है वो किसी भी आकार का हो सकता है। यदि आपने उसको मीटर में अगर माप रखा है तो उसको आप हेक्टेयर में चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों, यदि पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। एक रेड कलर का बटन होगा उसको क्लिक कर लें, उसके बगल में बेल आइकन होगा उसको प्रेस कर लें, ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचे। दोस्तों, इसके पहले जो हमने वीडियो अपलोड किया था वो आपको आई बटन में मिल जाएगा, जो कि हमने फुट में किस प्रकार फुट को बीघे में किस प्रकार कन्वर्ट कर सकते हैं, जो कि जरीब के माध्यम से हमने किया था, तो आई बटन में आपको ऊपर मिल जाएगा। पूरे डिटेल में हमने बात की थी। तो आइए देखते हैं वीडियो में इस इसमें हम किस प्रकार माप सकते हैं अपने खेत का प्लॉट का जो कि एरिया निकाल सकते हैं हेक्टेयर में। देखिए, यहाँ पे जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, एक मान लीजिए ये खेत है और खेत की लंबाई जो दी गई है इसमें, इसकी लंबाई दी है 250 मीटर, ठीक है, और उसकी चौड़ाई दी है कितना, 200 मीटर। यानी अगर टोटल इसका एरिया निकालते हैं तो दोनों का गुणा कर लिया जाता है, क्योंकि यहाँ पे लंबाई गुणित चौड़ाई हो जाएगी जो कि टोटल एरिया को बताएगी। तो यहाँ लंबाई कितनी है 250 और इंटू करेंगे 200 से, ठीक है, 200 से गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा 25 दूना 50, यानी ये आ जाएगा आपका 50,000 वर्ग मीटर। कितना आ जाएगा, 50,000 वर्ग मीटर। तो 50,000 वर्ग मीटर हो गया। तो यदि आप इसको हेक्टेयर में चेंज करना है तो हेक्टेयर में कैसे चेंज कर सकते हैं, यदि आपको पता होगा तो पिछले वीडियो हमने बात भी किया था, बताया था एक बार आपको, क्योंकि हमने वीडियो अपलोड किए हैं उसमें हमने बात की थी कि एक हेक्टेयर बराबर जो होता है, एक हेक्टेयर बराबर ये होता है आपका 10,000 वर्ग मीटर, 10,000 वर्ग मीटर। यानी यदि यदि इसको हेक्टेयर में चेंज करना है तो एक हेक्टेयर बराबर होता है 10,000 वर्ग मीटर, ठीक है। तो यहाँ पे वह 50,000 वर्ग मीटर है तो एक वर्ग मीटर बराबर कितना हो जाएगा, एक वर्ग मीटर बराबर हो जाएगा आपका एक बटे दस हज़ार, यानी दस हज़ार से अब आप इसमें भाग कर देंगे, यानी पचास हज़ार में दस हज़ार से अगर हम भाग कर देते हैं यानी डिवाइड कर देते हैं तो ये किस में चेंज हो जाएगा, ये हेक्टेयर में चेंज हो जाएगा। यानी चार जीरो से ये चार जीरो कट जाएगा, ये टोटल आपकी वैल्यू कितनी आ गई, पाँच हेक्टेयर।
पाँच हेक्टेयर ये आपका खेत या प्लॉट आ गया। तो आप मीटर में यदि आपका खेत है तो आप किस प्रकार से निकाल सकते हैं अपने खेत का जो कि एरिया हेक्टेयर में, इस वीडियो में समझ में आ गया होगा। तो आप इससे पहले हमने जो बात किया था उसको हमने बात किया था कि आप जरीब के माध्यम से ऐसे अपने खेत को निकाल सकते हैं। यदि आप फुट या लाठा आपको पता है तो लाठे के माध्यम से नाप कर आप बीघे में कन्वर्ट कर सकते हैं। आज हमने इस वीडियो में बात किया कि आप अगर मीटर में आपका खेत है तो आप उसको हेक्टेयर में कैसे चेंज कर सकते हैं। तो आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आएगा, ये पस आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया तो दोस्तों तक शेयर करें, लाइक करें। वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। नमस्कार।